Hi guys, welcome to Knotty Stitches. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही सुंदर और सिंपल डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। इस डिज़ाइन को बनाना बहुत आसान है और बनने के बाद ये बहुत ही सुंदर दिखता है। तो इसे बनाने के लिए मैंने दो इंच चौड़ी कपड़े की एक पट्टी ले ली है। इस पट्टी की लंबाई मैंने तकरीबन एक मीटर रखी है और इस तरह से फोल्ड करके हमें इसकी किनारी पर सिलाई लगा लेनी है। इस पट्टी की चौड़ाई मैंने आधा इंच बनाकर तैयार की है। आप चाहें तो थोड़ी सी कम या ज़्यादा चौड़ी पट्टी भी तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह मैंने पट्टी के दोनों किनारियों पर सिलाई लगा ली और अब मैंने यहाँ पर न्यूज़पेपर की एक पट्टी काटी है, जिसकी चौड़ाई है तकरीबन 2.5 इंच और लंबाई आपको इसकी उतनी ही लेनी है जितनी आपको अपनी ट्राउज़र की या स्लीव्स की चौड़ाई चाहिए। अब इस न्यूज़पेपर का मैंने सेंटर मार्क कर लिया है और जो हमने छोटी छोटी स्ट्रिप्स काटी थी उन्हें हमें इस तरह से न्यूज़पेपर की पट्टी के ऊपर रखना है और बिल्कुल सेंटर में सिलाई लगानी है। पट्टियों को हमें बिल्कुल साथ साथ रखना है इस तरह और इस तरह से हमें बिल्कुल बीच में सिलाई लगाकर इनको अच्छे से अटैच करना है। अब हम सेंटर में तकरीबन चार से पाँच बार सिलाई लगा लेंगे ताकि ये पट्टियाँ आपस में मजबूती से अटैच हो जाएं इस तरह। अब हम इन पट्टियों को इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, एक पट्टी छोड़कर हमें फोल्ड करना है इन्हें। बीच में एक एक पट्टी को इस तरह छोड़ देना है और इस तरीके से बाकी पट्टियों को फोल्ड करते जाना है और सिलाई लगाते जाना है इस तरह। अब बिल्कुल इसी तरह से दूसरी तरफ भी हम सिलाइयाँ लगाएंगे। बची हुई पट्टियों को भी हम फोल्ड कर देंगे और इस तरह से एक सुंदर सा पैटर्न हमारे पास बन जाएगा। ये देखिए इस तरह। अब साइड से हम एक्स्ट्रा कपड़ा काट देंगे और इस पट्टी को बिल्कुल सीधा कर देंगे इस तरह। अब हम प्लेन कपड़े की एक पट्टी लेंगे और इस न्यूज़पेपर वाली पट्टी को इस तरह से कपड़े वाली पट्टी के ऊपर रखेंगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगाएंगे। अब कपड़े वाली पट्टी को हम इस तरह से सीधी तरफ फोल्ड करेंगे और इसकी किनारी पर सिलाई लगा देंगे इस तरह।
अब हम स्लीव्स या Trouser के नीचे इस पट्टी को उल्टा करके रखेंगे और बिल्कुल किनारे पर हमें इसे नहीं रखना। नीचे से मैंने तकरीबन आधा इंच कपड़ा फोल्ड करने के लिए छोड़ दिया था, तो इस तरह से हम इस कपड़े को फोल्ड करेंगे न्यूज़पेपर के ऊपर और सिलाई लगा देंगे। इससे Trouser या स्लीव्स के पिछली तरफ भी फिनिशिंग आएगी। अब यहाँ पर एक टॉप स्टिच लगा देंगे इस तरह। अब इसके आगे हम लेस अटैच करेंगे, लेकिन उससे पहले हम न्यूज़पेपर निकाल देंगे। बहुत ही आसानी से ये न्यूज़पेपर निकल जाता है और बचा हुआ न्यूज़पेपर धोने के बाद निकल जाएगा। तो मैंने यहाँ पर सफ़ेद रंग की लेस ली है इसके ऊपर अटैच करने के लिए। आप अपनी पसंद की कोई भी लेस ले सकते हैं या फिर लेस लगाना स्किप भी कर सकते हैं। तो इस तरह से बहुत ही सिंपल और सुंदर सा ये design हमारा बनकर तैयार हो गया है। और अब इसके ऊपर हम फिटिंग वाली सिलाई भी लगा लेंगे। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के बटन के साथ साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि आपको मेरे सभी वीडियोस के रेगुलर अपडेट सबसे पहले मिल सकें। साथ ही आप मुझे Facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। तो guys thank you so much for watching. Bye bye.